Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Physics Wallah. MPPSC prelims unit number one में एक नया टॉपिक आपको ऐड हुआ है, एंशिएंट ट्रेडिशन नॉलेज, और उस टॉपिक के दो लेक्चर अभी तक आपके सामने मैं ला चुका हूं, जिसमें एक लेक्चर में हमने बात की थी आश्रम सिस्टम के बारे में और सेकंड लेक्चर में, फर्स्ट लेक्चर जो था उसके अंदर हमने आपको बात की थी सोलह संस्कारों के बारे में। आज के इस लेक्चर में <clears throat> हम लोग डिस्कस करेंगे दो और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में, जिसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है which is called the Rit and second important topic है it's called the ऋण। तो रित और ऋण करके दो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको सिलेबस में दिए हैं। <clears throat> इन दोनों टॉपिक को मैं इस लेक्चर के अंदर आपको कवर आपको करने वाला हूं। चलिए, तो दो टॉपिक हैं, कौन-कौन से दो टॉपिक आपको कवर आपको होंगे। One topic is called the ऋण, ऋण या आप बोल सकते हैं कि लोन या डेट बोल सकते हैं, and second is called the Rit, या इसको आर टी ए के नाम से भी आपको लिखा जाता है। जो भी आप प्रोनाउंस करें तो बट इंग्लिश में आप लिखोगे तो रित आपको होगा, हिंदी में अगर हम लोग देखेंगे तो रित करके इसको आपको लिखा जाता है। अब रित क्या होता है, बड़ा बहुत ही महत्वपूर्ण और बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है आपको रित का। तो जो भी हम आ, अभी के समय पे आपको देखते हैं, जो भी सोशल ऑर्डर, जो भी आ, हमारे आसपास जो चीज़ें होती हैं, जो कॉस्मोलॉजी के अंदर बदलाव होते हैं, ब्रह्मांड में नक्षत्र तारे वगैरह आपको मूव करते हैं, कोई व्यक्ति किसी प्रकार का कोई कार्य करता है तो एक तरीके से कोई मॉरल चीज़ हो गई, किसी प्रकार से कोई you can say कि कोई ब्रह्मांडीय घटना आपको हो गई, तो ये तमाम चीज़ें जो है वो रित के द्वारा मैनेज होती है, रित के द्वारा इसको कंट्रोल किया जाता है, इसको नियंत्रित आपको किया जाता है। और जनरली माना जाता है कि जो वरुण देव हैं तो वरुण देव को रित माना जाता है, क्योंकि वेदों के अंदर और बाकी जो ट्रेडिशन उपनिषद और लिखे गए तो उनके अंदर जो वरुण देव हैं उन वरुण देव को एक तरीके से रित के रूप में यहाँ पर आपको देखा गया। और उसके साथ में जो आदित्य हैं, आदित्य का मतलब होता सूर्य, तो सूर्य जो है वो रित के एक तरीके से जासूस हैं। इस पूरी दुनिया में, इस पूरे ब्रह्मांड में जो भी जो व्यक्ति कर रहा है, कोई अच्छा कर रहा है, बुरा कर रहा है, कोई ब्रह्मांड में कोई गतिविधि आपको हो रही है, सब चीजें जो है रित के द्वारा मेजर की जाती हैं, उनके द्वारा कंट्रोल की जाती हैं और उनके द्वारा ही उसको प्रॉपर तरीके से आगे प्रोपोगेट किया जाता है। तो उसको हम लोग रित यहाँ पर आपको बोलते हैं। तो अगर एक शॉर्ट फॉर्म में मैं आपको बताऊं तो रित एक तरीके से जो भी ब्रह्मांडीय घटना है, जो भी कॉस्मिक एनर्जी आपको है, क्योंकि ब्रह्मांड में एक बड़ी एनर्जी होती है जिसको हम बोलते हैं कॉस्मिक एनर्जी, ब्रह्मांडीय ऊर्जा बोलते हैं, जिसके बारे में ग्रेविटेशनल वेव्स बोल सकते हैं या गुरुत्वाकर्षण वेव्स बोलते हैं। तो ये जो कंसेप्ट है ये भारतीय पुराणों में शुरू से आपको है। स्पेशली भगवान जो शिव है उनको <clears throat> cosmic energy को बैलेंस करने वाले देवता के रूप में देखा जाता है कि he manage the all the cosmic balance. और जब वो नटराज के माध्यम से जब नृत्य करते हैं, जब वो आ, अपना डांस करते हैं, तो उसके माध्यम से जो कॉस्मिक बैलेंस है उसको मेंटेन यहाँ पर आपको करते हैं। और उसके बाद इस पूरे कॉस्मिक बैलेंस को काम मैनेज करने का काम, उसको कंट्रोल करने का काम जो है वो रित का यहाँ पर आपको होता है। तो जो भी नेचुरल लॉ है या प्राकृतिक है, प्राकृतिक नेचुरल जस्टिस हो गया, इन तमाम चीज़ों को रित के माध्यम से मैनेज किया जाता है। जो भी अलग अलग सीजन्स में बारिश आपको होती है, गर्मी है, सर्दी आपको है, कभी कभी ज़्यादा गर्मी है, कभी कम गर्मी है, कहीं पर ज़्यादा गर्मी हो रही है, ये सब चीज़ें जो है रित के द्वारा यहाँ पर आपको मैनेज आपको की जाती है। अगर पूरी पृथ्वी को देखें तो जैसा हम लोग बोल रहे हैं कि भाई तीन प्रकार के लोक आपको होते हैं, तो एक बोलते हैं आकाश लोक, फिर आपका भूलोक और उसके नीचे आपका पृथ्वी लोक, आप, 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 आपका आकाश लोक <clears throat> या ऊपर आप देख सकते हैं स्वर्ग बोल सकते हैं उसको, फिर भूलोक और उसके नीचे पाताल लोक आपको होता है। तो generally we are discussing about तो तीन प्रकार के लोक हैं, लेकिन अगर हिंदू धर्म के अगर हम लोग और वेदों में आपको जाएं तो यहाँ पर चौदह प्रकार के लोक जो हैं, चौदह प्रकार के लोक मिलते हैं। सिर्फ आप उनके नाम सुन लीजिए, इनके डिटेल में हम लोग आपको नहीं जाएंगे। सबसे पहले सत्यलोक जो सबसे ऊपर है, फिर तपलोक, जनलोक, महा इट्स कॉल्ड द महारलोक, स्वरलोक, फिर आपका भुवरलोक, उसके बाद भूरलोक होता है जो हमारा लैंड है, हमारी धरती आपको है, उसके बाद अतल, विताल, सुताल, उसके बाद तलातल, महाताल, रसातल और उसके बाद है पाताल। तो पाताल जो है वो सबसे नीचे आपको है, बीच में आपका भूताल है और सबसे ऊपर आपको सत्यलोक है। तो ये जो चौदह अलग अलग युग हैं या चौदह अलग अलग जो संसार हैं, तो इन चौदह संसारों को पूरा मैनेज करने का जो काम है वो रित का काम यहाँ पर आपको होता है। तो रित इन पूरी चौदह चीजों को मैनेज करता है, जिसमें सबसे नीचे है पाताल और सबसे ऊपर है सत्यलोक और बीच में हमारी भूलोक, हमारी पृथ्वी यहाँ पर आपको है। तो ये पूरी तरीके से मैनेज करने का काम, इसको नियंत्रित करने का जो काम है वो किसका होता है, वो रित का यहाँ पर आपको होता है। तो रित का पहला काम होता है कि जो कॉस्मिक ऑर्डर है, जो आपकी ब्रह्मांडी ऊर्जा है, ब्रह्मांड का जो पूरा संतुलन है, उस संतुलन को मेंटेन करके रखना। तो फर्स्ट थिंग आपके जो ये करते हैं, तो पहली चीज यहाँ पर यह है कि जो कॉस्मिक ऑर्डर है उस कॉस्मिक ऑर्डर को मैनेज करके या उसको मेंटेन करके आपको रखते हैं। जो भी बारिश हो रही है, धूप निकल रही है, सूर्य का ताप आपको बढ़ रहा है, सूर्य जो है वो एक दिशा से दूसरी दिशा की तरफ आपको मूव कर रहा है, या पृथ्वी और बाकी ग्रहों का पूरा मूवमेंट आपको है, उल्का पिंड वगैरह आपको कर रहा है, ये तमाम चीजें जो है रित के द्वारा उसको मैनेज, इसके द्वारा रित के द्वारा उसको नियंत्रित यहाँ पर आपको किया जाता है। मतलब जितनी भी हमारे टाइम पर जितनी भी सीजन्स, जितनी भी <clears throat> मूवमेंट होते हैं, ग्रहों का, नक्षत्रों का, सूर्य का, चंद्रमा का, पृथ्वी का, दूसरे ग्रहों का मूवमेंट जो है वो सबको चीजें माना जाता है कि रित के द्वारा उसको मैनेज, रित के द्वारा उसको नियंत्रित जो है, रित के द्वारा उसको नियंत्रित किया जाता है। तो सबसे पहले जो रित है वो इस प्रकार के कॉस्मिक ऑर्डर को नियंत्रित आपको करते हैं, उसको पूरी तरीके से वो व्यवस्थित आपको करते हैं। तो ब्रह्मांडी व्यवस्था का जो काम है वो रित का यहाँ पर आपको माना जाता है। उसका दूसरा जो रित का काम है वो मोरल और सोशल ऑर्डर है, इसको मैनेज आपको करना। अब पृथ्वी का पूरा मैनेज तो आपको कर लिया, और पृथ्वी के ऊपर सबको चीजें कैसे मैनेज होगी, कैसे हम लोग पृथ्वी पर तमाम चीजों को मैनेज कर पाएंगे, वो तब होगा जब पृथ्वी पर रहने वाले लोग जो हैं वो मॉरलिटी के हिसाब से, नैतिकता के हिसाब से रहेंगे, गलत काम नहीं करेंगे, सही तरीके से अपने जीवन को जिएंगे, तभी रित का बैलेंस जो है वो मेंटेन रहेगा। जो चौदह लोक मैंने आपको बताए, इन <clears throat> सभी चौदह लोगों का जो बैलेंस है वो मेंटेन करना, वो सस्टेन करना यहाँ पर आपको जरूरी है। तो सबसे पहले जो रित है तो मॉरल और सोशल ऑर्डर बोल सकते हैं कि नैतिक और सामाजिक जो ऑर्डर है उसको मेंटेन करते हैं, <coughs> जिसमें पहला उनका काम है कि धार्मिक जो आचरण है उसको मेंटेन करना। अब धर्म कुछ भी हो सकता है, आज के टाइम पर हम लोग हिंदू धर्म या इस्लाम धर्म उनकी बात करते हैं, उस समय पे धर्म का मतलब होता था नीति, राइट और रॉन्ग की बात यहाँ पे होती कि सही और गलत यहाँ पर आपको क्या है। तो जो राइट कंडक्ट है या सही कंडक्ट है, सही आचरण आपको है, धर्म के हिसाब से जो आचरण है उसको मैनेज करना, इथिकल बिहेवियर सभी व्यक्तियों का, अलग अलग वर्णों के लोग अलग अलग वर्गों के लोग का इथिकल या एक तरीके से नैतिक बिहेवियर या नैतिक व्यवहार को मैनेज करना, उनके नैतिक सिद्धांत, नैतिक प्रिंसिपल जो हैं वो प्रिंसिपल यहाँ पर आपको दिए हैं और उसके माध्यम से पूरा जो समाज है एक सोशल हार्मोनी में या एक सामाजिक हार्मोनी, एक सामाजिक जो समरसता है वो सामाजिक समरसता में आपको रह सकता है। अगर इनमें से कोई भी चीज़ अगर डिस्टर्ब हुई तो सोशल ऑर्डर या फिर आपका जो मॉरल ऑर्डर है वो डिस्टर्ब हो जाएगा और इसको बैलेंस करने का जो काम है वो रित के द्वारा यहाँ पर आपको किया जाता है। तो पहला दूसरा काम क्या है, मोरल और जो सोशल ऑर्डर है उसको मेंटेन करके यहाँ पर आपको रखना। उसके बाद जो भी हम लोग सेक्रीफाइसेस या जो बलि वगैरह आपको देते हैं, जो सेक्रीफाइस आपको करते हैं, तो ये पूरा काम भी रित के अधीन आपको आता है। तो रित एक तरीके से अगर देखा जाए तो जो भी हम लोग रिचुअल्स कर रहे हैं तो इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं है, nothing is free in this world. तो मैं आपको कुछ दूंगा, उसके बदले आप कुछ आप देंगे। जैसे मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, है ना, तो यहाँ पे तो यहाँ पर आपका डेटा खर्च हो रहा है, मेरी एनर्जी खर्च हो रही है, ठीक है। तो आपका डेटा और मेरी एनर्जी खर्च हो रही है, मेरा ज्ञान खर्च हो रहा है। तो nothing is free in this world. दुनिया में कुछ भी फ्री, कुछ भी मुफ्त यहाँ पर या कुछ भी मुफ्त में यहाँ पर आपको नहीं मिलता है। तो इसके लिए हर चीज़ के लिए आपको कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस, आपको कुछ ना कुछ बलिदान आपको करना पड़ता है। और उसी के बारे में जो बलिदान अनुष्ठान है इसके बारे में रित यहाँ पर आपको बात करते हैं कि जो कॉस्मिक ऑर्डर है इसको मेंटेन करने के लिए जो पृथ्वी पे या भूलोक पे जो मानव आपको रहता है उसको <clears throat> यज्ञ अनुष्ठान करना पड़ेगा, देवताओं की पूजा करना पड़ेगी, देवताओं को खुश रखने के लिए उसको अलग अलग यज्ञ अनुष्ठान और बाकी जो परंपराएं हैं उनको निभाना पड़ेगी, तब जाके ही ये कॉस्मिक ऑर्डर या कॉस्मिक बैलेंस है वो मेंटेन आपको होगा। रित के अंदर आपको माना जाता है कि ये पूरी परंपरा है रित की, जिसमें एक व्यक्ति को हमने रित मान के इस पूरे ऑर्डर को स्टैब्लिश आपको किया है। तो रित एक व्यक्ति हो सकता है, रित एक समाज हो सकता है, रित एक जो है एक सोशल ऑर्डर मेंटेन करने वाला व्यक्ति हो सकता है, या एक एक इनविजिबल एक सोशल सिस्टम हो सकता है, एक सामाजिक परंपरा आपको हो सकती है, उसको भी हम लोग जो रित हैं उसको भी हम लोग यहाँ पर रित यहाँ पर आपको बोल सकते हैं। यहाँ पर हम लोग रित एक वरुण देव या एक देवता को मानते हैं जो इन सब चीजों को बैलेंस करने का काम कर रहा है। तो जो भी ब्रह्मांड की व्यवस्था को मेंटेन करने के लिए जो भी सेक्रीफाइस और रिचुअल्स हैं, पृथ्वी भूलोक पे जो मानव है तो सबसे ज्यादा डिस्ट्रॉय कौन कर रहा है, भूलोक वाले मानव यहाँ पर आपको कर रहे हैं। तो इनका काम है कि ये मध्य के अंदर है, सेंटर में आपको है, तो इनका काम है चौदह लोकों पे सबसे मध्य में सातवें नंबर पे है। तो इनका काम है कि जो भूलोक में जो या नीचे पाताल लोक में, रसातल में, वहां पर जो भूगर्भीय घटनाएं हो रही हैं उनको मैनेज करने के लिए भूलोक के लोगों को तपस्या या उनको रिचुअल्स हैं, सेक्रीफाइस करना पड़ेंगे, तब जाके ब्रह्मांड का जो कॉस्मिक ऑर्डर है वो कॉस्मिक ऑर्डर यहाँ पर आपको मेंटेन यहाँ पर आपको होगा। उसके बाद चौथी चीज अगर मैं बताऊं तो रित को हम लोग धर्म से भी यहाँ पर आपको जोड़ते हैं, रिलीजन से यहाँ पर आपको जोड़ते हैं। धर्म मतलब नैतिकता, या जिस भगवान को या कोई भी हम जो फॉलो करते हैं तो नैतिक हो गया। तो धर्म और अधर्म दो चीजें आपको हैं, है ना। धर्म मतलब क्या, योर रिचुअल या जो भी आपके धार्मिक चीजें हैं, नैतिक चीजें हैं, वो धर्म होता है। बाद में अंग्रेज जब आए तो उन्होंने धर्म का ट्रांसलेशन इंग्लिश में रिलीजन कर दिया। तो एक्चुअली अगर देखा जाए तो धर्म रिलीजन नहीं होता, नीति और अनीति यहाँ पे होता, तो उसको धर्म है। जैसे महाभारत का युद्ध है तो क्यों लड़ा गया, तो महाभारत का युद्ध जो है धर्म के लिए लड़ा गया। उस समय तो कोई और धर्म नहीं रहा था, न इस्लाम था, न क्रिश्चियन था, न फारसी थे, कोई नहीं था। तो धर्म और अधर्म के बीच में यहाँ पे युद्ध था, तो उसी धर्म की हम लोग यहाँ पर आपको बात कर रहे हैं। तो धर्म है, धर्म में सभी चीज़ें सही तरीके से आपको हो, हर व्यक्ति जो है धर्म की चीज़ों का पालन आपको करे, एथिकल प्रिंसिपल या जो नैतिक सिद्धांत हैं उन नैतिक सिद्धांतों को फॉलो आपको करे। तो ये उनको फॉलो करवाना, उसको ये चेक करना कि हर व्यक्ति प्रॉपर तरह से इन चीज़ों को फॉलो कर रहा है, ये रित का यहाँ पर आपको काम होगा, ये रित का फंक्शन यहाँ पर आपको होगा। तो चौथा फंक्शन जो रित का है वो आपके धर्म या जो रिलीजन है उससे संबंधित यहाँ पर आपको आ जाता है, ठीक है। उसके बाद रित का और काम है, रित का काम है कि इंसान और भगवान के बीच में एक तरीके से जो बैलेंस है वो बैलेंस बना के रखना कि भगवान जो है, इंसान जो है वो भगवान को किस तरीके से पूजा कर सकता है, किस तरह से यज्ञ अनुष्ठान के माध्यम से भगवान तक पहुंच सकता है। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो भगवान और इंसान के बीच में एक हार्मनी या उनके बीच में एक अंतः संबंध आपको बन सके, इसके लिए जो रित है, इसके लिए रित काम आपको करता है। उसके बाद रित का काम होता है कि जो भी नैतिक स्टैंडर्ड मेंटेन करना, उसके बाद लोगों के जीवन में या स्पेशली जो वैदिक लोग थे तो वैदिक लोगों के जीवन पर डायरेक्ट प्रभाव आपको डालता है कि वो जो भी चीज़ें करेंगे, जो भी इथिकल या अनइथिकल चीज़ें करेंगे, उसका डायरेक्ट प्रभाव जो है वो ब्रह्मांडीय ऊर्जा के ऊपर या फिर आपका जो यूनिवर्सल जो कॉस्मिक पावर है उस यूनिवर्सल कॉस्मिक पावर के ऊपर आपको पड़ेगा। तो दैट्स वाई जो है रित या ऋण जो है उसका अगला काम यहाँ पे हो गया। <clears throat> उसका काम रित कौन है, जैसे स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया है ना, इनिशियली आपको बताया एक जो रित है, तो रित एक तरीके से वरुण देव को हम लोग आपको मानते हैं जो रित को पूरी तरह से मैनेज करता है। तो रित एक ऑर्डर है और उस ऑर्डर को मैनेज करने वाले जो है वो वरुण देव आपको माने जाते हैं। उसके बाद जो सूर्य है, ये आदित्य जिसको हम बोलते हैं, वो एक तरीके से वरुण का यहाँ पर या वरुण देव जो है उनका एक तरीके से जासूस है, उनका स्पाई है। क्योंकि जब सूर्य निकलता है तो सूर्य का प्रकाश सब दूर से जाता है, कौन ब्रह्मांड में क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, उसकी पूरी जानकारी आदित्य जो सूर्य है वो ऋत को यहाँ पर आपको दे देगा। तो इसलिए सूर्य जो है वो उनको आपका जो आदित्य है या सूर्य जो है उनको उनका एक तरीके से जासूस के रूप में यहाँ पर आपको देखा जाता है, ठीक है। तो वरुण देव जो है उनको माना जाता है कि भाई ये हैं, और उसके साथ में जितने भी भगवान हैं, क्योंकि सभी देवताओं के भगवान कौन है, सभी देवताओं के प्रमुख कौन है, इंद्रदेव हैं। तो इंद्र और बाकी देवताओं के बीच में भी बैलेंस करने का काम, उनको नियंत्रित करने का काम जो है वो ऋत का यहाँ पर आपको होता है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें जो है ऋत के संबंध में यहाँ पर आपको याद रखना। दूसरा जो हमारा टॉपिक है वो है ऋण। ऋण या डेट या उसको ऋण कहा जाता है। हिंदी में अगर हम लोग लिखेंगे तो ऋण लिखा जाता है।
ऋण या डेट होता है। तो कोई व्यक्ति अगर किसी चीज़ से कुछ उधार लेता है तो उसके बदले उसको वो उधार चुकाना पड़ता है, उसको पेबैक करना पड़ता है। तो वो जो पेबैक करना है उसको ऋण बोला जाता है, ऋण चुकाना जाता है। तो हम इस जीवन में जब आए हैं तो हमारे ऊपर तीन प्रकार के ऋण होते हैं। एक बच्चा जब पैदा हुआ तो उसके ऊपर तीन प्रकार के ऋण आपको होते हैं, तीन प्रकार के लोन। वो बच्चा बोला सर कैसा लोन होगा बच्चे के ऊपर? तो बच्चे के ऊपर पिता का ऋण होता है, फादर का ऋण आपको होता है। उसके ऊपर गुरु का ऋण होता है, जब वो पढ़ने जाएगा बड़ा होके तो गुरु का ऋण आपको होगा, और उसके बाद उसके ऊपर भगवान का ऋण होगा। तो पिता का, आपके भगवान का और गुरु का, तो तीन प्रकार के ऋण जो है वो हर व्यक्ति के ऊपर या हर पर्सन के ऊपर यहाँ पर आपको होते हैं। इसको हम लोग आपको देव ऋण, ऋषि ऋण और पितृ ऋण के नाम से यहाँ पर आपको जानते हैं। तो ऋण एक तरीके से किसी व्यक्ति का कोई लोन यहाँ पर आपको चल रहा है और उसको पेबैक करना पड़ेगा। अब इस संसार में अब इस ऋण को या इस लोन को पेबैक नहीं कर सकते, लेकिन अब यज्ञ अनुष्ठान के माध्यम से you can try कि अब उस ऋण को उतार सको। जैसे पिता का ऋण है तो आप कैसे चुका सकते हैं पिता का ऋण? आप एक टीचर से पढ़ के आप एक अधिकारी बन गए, एक ऑफिसर बन गए, एक अच्छे इंसान आपको बन गए। तो अगर एक टीचर से पढ़ के अगर अच्छे इंसान आप बन गए तो उसका कर्ज आप कभी नहीं चुका सकते। आप हो सकता है कि पिता को आप अच्छा धर्म यात्रा वगैरह करवा दो, पिता को कुछ अच्छी गाड़ी वगैरह ला के आपको दे दो, अच्छे कपड़े सिलवा दो, लेकिन उससे उनके जो पिता का ऋण है, पिता का ऋण समाप्त यहाँ पर आपको नहीं होगा। तो तीन प्रकार के ऋण जो है वो हमारी भारतीय परंपरा में आपको दिए गए हैं। पहला है देव ऋण, देवताओं का ऋण। तो <clears throat> जिन देवताओं ने पृथ्वी बनाई, जिन देवता ने संसार आपको बनाया, जो आपको जल, अग्नि, आकाश, पृथ्वी तमाम चीज़ें दी, खाने पीने के लिए अनाज आपको दिया, उसको पैदा करने के लिए भूमि आपको दी, जल दिया, तो ये सब चीज़ें जो है ये भगवान में दी। एंड उसके बदले आपको भगवान को धन्यवाद बोलना है, गॉड को धन्यवाद आपको बोलना है। इसको एक तरीके से ऑब्लिगेशन टू गॉड या भगवान के लिए एक तरीके से जो धन्यवाद है उसको हम लोग देवऋण के माध्यम से आपको जानते हैं। अब देवऋण को हम लोग कैसे चुका सकते हैं? देवऋण को चुकाने के लिए हमको यज्ञ करना पड़ेगा। वी परफॉर्म द यज्ञ। तो यज्ञ के माध्यम से जो भी चीज़ें हम जो यज्ञ में समर्पित करेंगे वो चीज़ जो है डायरेक्टली देवताओं के पास यहाँ पर जाएगी। तो जो भी यज्ञ इसीलिए किया जाता है कि यज्ञ में हम जो भी समर्पित करेंगे वो देवताओं को मिलेगा। एक तरीके से अग्नि या जो फायर है वो इंसान और देवताओं के बीच में, ह्यूमन और देवताओं के बीच में एक मीडिएटर का, एक मध्यस्थ का काम आपको करती है। तो whatever you will sacrifice in the Agni वो डायरेक्टली भगवान के पास जाता है। तो हम लोग यज्ञ वगैरह करके, यज्ञ परफॉर्म करके हम लोग देवताओं के ऋण को उतार सकते हैं या कम से कम कम तो जरूर यहाँ पर आपको कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा जो ऋण होता है ऋषि ऋण आपको होता है। ऋषि या गुरु जो आपको पढ़ाता है, जो आपको टीच आपको करता है। पहले के लोग जैसे आश्रम में आपको जाते थे, वहां पर टीचिंग लेते थे। हम स्कूल में गए, कॉलेज में गए, यहाँ पर आपको पढ़ रहे हो, तो जो आपको पढ़ा रहा है, जो आपका टीचर है, जो आपका गुरु है, जो सेग है, उसका जो ऋण है वो भी ऋण के ऊपर आपको है, क्योंकि उसके पास क्या है कि उसके पास ज्ञान है और उसने अपना ज्ञान जो है वो आपको यहाँ पर आपको दिया। तो इस तरीके से उस अपना ज्ञान यहाँ पर आपको दिया है या नॉलेज या विजडम आपको दी है, तो इसके लिए आप जो है अपने गुरु के प्रति कृतज्ञ होंगे, अपने गुरु का जो ऋण है, गुरु का ऋण आप उतारेंगे यहाँ पर। तो इसको हम लोग ऋषि ऋण के नाम से यहाँ पर आपको जानते हैं। तो जो भी ज्ञान, जो भी नॉलेज यहाँ पर आपको प्राप्त हुआ है, वेदों को पढ़ के, पुराणों को पढ़ के, जैसे पहले वेद पुराण पढ़े जाते थे, आज पीएससी में history, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी पढ़ाई जाती है, तो ये भी एक तरह सब्जेक्ट हो गए। तो पहले जो देव है वो जो देव या जो ऋषि हैं वो वेद पढ़ाते थे और वेद जो है दूसरे व्यक्ति को आपको पढ़ाते थे। तो इस तरीके से उनके ऊपर वेदों को पढ़ाने का ऋण यहाँ पर आपको चलता था। अब इसको कैसे उतारा जा सकता है? तो इसको उतारने के लिए अगर आपने किसी से वेद पढ़ा है तो ये वेद आप किसी और व्यक्ति को पढ़ा दो, किसी सेकंड पर्सन को आपको पढ़ा दो, उस तक ये नॉलेज पहुंचा दो, तो जो ऋषि का ऋण है वो ऋषि का ऋण आपको उतर जाता है कि जो ज्ञान आपको ऋषि ने दिया है वो ज्ञान आप आगे किसी को ट्रांसफर कर दो। इसी तरीके से वेद जो है वो वेदों का नॉलेज आगे आपको बढ़ा, तो इसलिए जो ऋषि ऋण है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको होता है। तीसरा जो बड़ा इंपॉर्टेंट आपको ऋण होता है, उस ऋण को हम लोग आपको बोलते हैं पितृ ऋण या पिता का ऋण आपको होता है। पिता का या हमारे जो एंसेस्टर्स हैं, हमारे जो पूर्वज हैं, उन पूर्वजों का ऋण हमारे यहाँ पर आपको होगा। तो एक पिता जो है वो हमको मतलब अगर हमारा जब जन्म होता है तो हम बोलते हैं कि माता ने जन्म दिया, लेकिन जन्म के लिए माता के साथ में पिता भी रिस्पॉन्सिबल है। पिता के बिना तो जन्म आपको होगा नहीं। तो पिता का सबसे इंपॉर्टेंट कि पिता ने हमको जन्म दिया, माता ने भी जन्म दिया है ना। बट आप बोलोगे कि सर माता का ऋण क्यों नहीं है, तो माता का ऋण तो हम लोग कभी चुका नहीं सकते, लेकिन हमारे सिस्टम में क्योंकि हमारी जो पूरी सोसाइटी है वो पेट्रियार्कल सोसाइटी थी, पितृसत्तात्मक समाज आपको था, तो इसलिए पिता के ऋण को महत्व दिया गया, माता के ऋण के बारे में बात ज़्यादा नहीं की गई, या अभी हम लोग बोले कि माता का ऋण आप चुका नहीं सकते इसलिए उसकी बात ही नहीं की गई, मैं घुमा के लिए ऐसा बोल सकता हूँ। तो भाई जो भी हमारे पूर्वज हैं उन पूर्वजों ने हमको जो भी दिया है, जो भी धन दान दिया है, संपत्ति दी है, प्रॉपर्टी दी है, हमको जो जीन दिया है, जो जेनेटिक ऑर्डर मेरे अंदर या आपके अंदर आपको है, तो ये आपके एंसेस्टर से आया है। तो जैसे मेरे पिता थे, लगभग मैं भी वैसा होऊंगा, मेरा बेटा भी वैसा होगा, उसका बेटा भी आपको वैसा होगा। तो हम लोग सदियों तक एक पर्टिकुलर जेनेटिक कोड में आपको चलते हैं। हमारा व्यवहार, हमारा खान पान, हमारा रहन सहन जो है वो कुछ हद तक उसी तरीके से होता है जिस तरीके से हमारे फादर या हमारे एंसेस्टर्स का आपको होता है। तो वो जो जेनेटिक कोड है या वो जो जीन है, वो डीएनए जो है, वो एक तरीके से हमको हमारे पिता ने या हमारे एंसेस्टर्स ने आपको दिया है, तो उनके प्रति हमारा एक कर्तव्य यहाँ पर आपको बनता है। अब वो कर्तव्य हम लोग कैसे चुका सकते हैं? वैसे मेरा तो मानना यहाँ पर यह है कि जीवन में अच्छे कार्य करके, बेटर वर्क करके, अच्छी पढ़ाई लिखाई करके, अच्छी नौकरी प्राप्त करके और पिता का कहना मान के हम पिता के ऋण को उतार सकते हैं। लेकिन हमारे वेदों के अंदर या हमारी जो सोशल सिस्टम है उसमें माना गया कि हम लोग जो है, जो हमारे एंसेस्टर थे, पिता बाकी लोग यहाँ पर आपको हैं, तो उनको एक तरीके से हम लोग श्राद्ध के माध्यम से, ये श्राद्ध की जो परंपरा होती है उसके माध्यम से उनके ऋण को चुका सकते हैं। जनरली जब नवरात्रि के पहले वाला जो सीजन आपको, नवरात्रि के पहले के जो पंद्रह दिन होते हैं उनको हम लोग बोलते हैं श्राद्ध पक्ष बोला जाता है। और उस श्राद्ध पक्ष में हम हमारे पितृ या हमारे जो पितरे हैं उनकी पूजा करते हैं, उनको याद आपको करते हैं। और उसके लिए बेसिकली अगर देखा जाए तो उसके लिए सबसे पहले ये माना जाता है कि हमारे जो पितृ हैं, तो जब पितृपक्ष होता है तो पितृपक्ष हमारे जो पूर्वज हैं वो कौवे बन जाते हैं। कौवे बन के वो हमारे ऊपर देखने आते हैं कि हमको देखने आते हैं हम क्या कर रहे हैं, कैसे आपको कर रहे हैं। इसके लिए जब पितृपक्ष आपको होता है तो घर के अंदर मिठाई बनाई जाती है, सब्जी पूरी बनाई जाती है, खीर बनाई जाती है, मीठी चीज़ें बनाई जाती है और उसको छत के ऊपर आपको डाला जाता है, छत पे डाल के, और वहाँ पर आप जनरली देखोगे तो कौवे वगैरह जो है उसको खाने आपको आते हैं। तो माना जाता है कि हमारे पितृ जो हैं वो इस समय पे एक तरीके से कौवे के रूप में आपको होते हैं, क्रॉ के रूप में आपको होते हैं, और वो तमाम चीज़ों को वहाँ पर आपको ग्रहण करते हैं और वहाँ से फिर हमको एक तरीके से वो जो भी आशीर्वाद है या हमको जो सद्बुद्धि है, सद्बुद्धि आपको देते हैं। तो तीन प्रकार के ऋण जो हैं, देवता का ऋण, गुरु का ऋण या ऋषि का ऋण या फिर आपका पितृ का ऋण। तो तीन प्रकार के ऋण यहाँ पर आपको आपको होते हैं। तो ये दो इंपॉर्टेंट आपको टॉपिक हुए जहां पर ऋण के बारे में हमने इस पूरे लेक्चर में हमने यहाँ पर आपको बात की। तो आई थिंक ये दोनों टॉपिक जो है आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आपको आया होगा। ऐसे और लेक्चर्स में और भी इस प्रकार के इंटरेस्टिंग टॉपिक में लाने वाला हूँ, साथ में और भी कई सारी चीज़ें जैसे मध्य प्रदेश के कई सारे नए टॉपिक, मध्य प्रदेश में one district one product, Madhya Pradesh का एसडीजी में रोल आपको हो गया, या और भी नए टॉपिक अभी सिलेबस में ऐड हुए हैं तो वो इसी चैनल पर आप लोगों के लिए लेके आता रहूंगा। Thank you very much, have a good day.